एस जैशंकर के जवाब से तिलमिला उठे बिलावल भुटो बिलावल भुटो का फिर आया जहरीला बयान मोधी आरसेस से नहीं देता जहां एक तरफ पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुटो के पियम मोधी और भारत सरकार पर दिये बयान पर बीजेपी का उग्र आंदोलन जारी है वहीं एक बार फिर बिलावल भुटो की बौखला हट सामने आई है एक पाकिस्तानी अख़बार को दिये बयान में बिलावल भुटो ने कहा कि वे पियम मोधी और आरसेस से डरते नहीं है उन्होंने जो कहा वो एतिहासिक तथ्य पर आधारित बात कही और भारतियों को लग रहा है कि इतिहास याद दिलाना पियम मोधी पर नीजी हमला और अपमान है बदादे कि बिलावल के पहले दिये बयान पर विदेश मंतरी एस जैशंकर ने करारा जवाब दिया था एस जैशंकर ने बिलावल के बयान को अभध्र बताते हुए कहा कि पाकिस्तानियों से भारत की उमीदे कभी बहुत ज्यादा नहीं रही और ये पाकिस्तान के लिए भी निचले अस्तर का है वही बिलावल के बयान की कड़ी निंदा करते हुए विदेश मंत्राले के स्पीकर अरिंदम बाक्ची ने भी प्रतिक्रिया दी थी कि पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो उसामा बिल लादेन को शहीद के रूप में ग्लोरिफाई करता है और शायद भुट्टो 1971 भूल गये है जब पाकिस्तानी सैनिकों ने भारतिय सेना के आगे सरेंडर किया था बतादे कि बिलावल भुट्टों ने नियू यॉर्क में एक प्रेस कॉंफरेंस में पीम मोदी पर नीजी हमला बोलते हुए कहा था कि पीम बनने से पहले अमेरिका ने उनकी एंट्री पर बैल लगा द दिया था इस दोरान बिलावल ने प्रदानमंत्री मोदी और विदेश मंत्री एस जैशंकर को आरेसिस का प्रदानमंत्री और विदेश मंत्री करार दिया था